ओम क्रिया बाबाजी नमहा, ओम श्री मात्रे नमहा, श्री विद्य पिठम में आप सभी सादोगों का स्वागत्य मित्रों, कल सिता नौमी है, आप सभी को सिता नौमी की हार्दिक शुब कामना है, आज का ये जो लेक्चर है, वो सिता, माता सिता जो है, उनके बारे में है, स फिजिटय मेंने राम नुव्मि मनाई आप लोगों ने तो लूमोमी के दिन जैसे स्री रामही का जनम हुआ ता वैसे ही सृता नुवमी के दिन मातासिता का जनम हुआ था ऐसा एक मान्यता है για forsk positivo अब आज के लेक्चर में हम माता सिता के विशर में एक विशेश जानकारी लेगें ये विशेश जानकारी कौन सी है तो ये माता सिता और रावन के बारे में है इनका रिष्टा क्या था क्योंकि बहुत जगहों पर आपको ऐसे सुनाई देगा कि रावन की पुत्री माता सिता थी ऐसा सुनने में आता है तो क्या ये बात सत्य है इस बात में कितना तत्य है या ये जानकारी किस प्रकार से सत्य में परावर्तित होती है तो ये जो गुप्त बाते है इसके बारे में हम चर्चा करेंगे और ये बहुत महत्वपूर्ण एक प्रकार से हम कह सकते लेक्चर है क्योंकि आज में जो आपको ये माता सिता के बारे में इन्फॉर्मेशन जानकरी देने जा रहा हूँ ये यूटूब चैनल पर किसी के पास भी नहीं है जो बड़े बड़े प्रवचन करता है उनके पास भी ये जानकरी नहीं है ये बहुत बड़ा secret knowledge में आपके सामें open कर रहा हूँ तो इसमें हम माता सिता का जन्म लंका में हुआ कि जनकपुरी में हुआ और माता सिता अगर जर लंका में उसका जनम हुआ था तो वो लंका से वहाँ कैसे पोची क्या वो भूमी की पुत्री थी, रावन की पुत्री थी, क्या इन साब में तक्य है ये हम जानेंगे मित्रो तो लेक्चर को शुरू करने से पुर्व हमारा यूटूब चैनल शेर किजे, सब्सक्राइब किजे और जिनको भी स्री विद्या पिठम द्वारा ओनलाइन कोर्सेस करने हैं तो हमारे ओनलाइन कोर्सेस का आप लाब ले सकते हैं पूरे वर्ल में authentic स्री विद्या साधना, स्री विद्या का knowledge और तंत्र के जो proper ritual से वो साधना हमारे स्री विद्या पिठम में ही सिखाई जाते हम स्री विद्या पिठम में कोई भी shortcut साधना नहीं सिखाते और हमारे जैसे साधना बाकी जगाओं पर नहीं सिखाई जाती है। आपको अगर सिखना है तो हमारे इस महामृत्यूंजे साधना का भी आप लाप ले सकते हैं। ये पूरी एक भूख है इसमें तरपन अभिशेकम का विधी सिखाया हुआ है। कथा ये दूसरी बुख हनुमान जी साधना की है और ये सिद्धकुंजी का साधना है। ये कुल देवी के लिए स्पेशल साधना बनाई है। इसके साथ हमारे यहां सुवरनाकरशन भहरो ब्लैक मेजिक रिमूव करने के लिए सपन वराही लगूमातंगी उच्छिष्ट चांडालिनी प्रत्यंगीरा साधना इनका भी आप लाब ले सकते है। दुर्गा सब्तशती साधना का भी लाब ले सकते है। यह सारी किताबे इनके रिचुल्स हमने प्रॉपर वे से सिखाई है। तो आप इनमें हाँ लाब ले सकते हैं। इनका पूरा इनफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। और मोबाइल नंबर जो स्क्रीन पर है मुझे आप संपरक कर सकते। और यह साधना यह आप जरूर लाब ले सकते हैं। आपके उप्योग की यह साधना है कुल कुलाचार और पितरों के दोश दूर करने के लिए। तो हम आगे बढ़ते हैं अभी मुख्य लेक्चर की ओर। माता सीता जो थी इनका जन्म लंका में ही हुआ, रावन के अधिपत्य में जो लंका थी उसमें हुआ। आज का जो स्री लंका है उतनी ही लंका नहीं थी। लंका जो थी वो स्रिलंका से लेकर अभी तक का ऑस्ट्रलिया का जो भागे वहा तक एक बहुत बड़ा भूखंड था और बाद में जैसे जैसे भू संकलन होता गया वैसे वैसे जो उसके बीच के जो कुछ खंड थे वो जमीन के अंदर पानी के अंदर वो जमीन चली गई पर ट्रांसपर हो गया भूखंड और बाद में बचा आस्ट्रलिया तो अलग हो गया परन्तु भारत के नीचे जो स्री लंका बचा वो छोटा सा हिस्सा बचा एक्चुली अभी का जो स्री लंका है वहाँ पर रावन का कोई ऐसा महल नहीं था वहाँ पर जो हम कह सकते हैं वन आशोकवाटिका का वहाँ अशोकवाटिका जो वन था उस वन का एक छोटा सा हिस्साजुल एरिया था वह आज के श्री लंका के पास निकलता था तो इस प्रकार से श्री का बिकर उन्हां एक वर्णन सुन सकते हैं और बागी kleine link haveesh वहाद में रूप दूब गयी वह रावन की माता सीता डायरेकली पुत्री नहीं थी, रावन की एक कजिन सिस्टर थी, और कजिन सिस्टर वगारा सारे जो थे, वो रावन के यही पर महल के आस्पा सी, महल में ही सारे जो थे, वो उनका एक प्रकर से रहना होता था, और रावन जी जो थे, अपने बहनों के उप भाईयों के उपर घर में प्रोपर ध्यान देते थे कहा क्या हो रहा है और रावन तो दिश्वकरन की ब्रामन था बहुत बड़े महापंडित थे तंत्र शास्तर के ध्याता थे तो उनको सारे शेंस आते थे उनको क्या होने वाला है क्या हो सकता है यह सब कुछ उनको जी को आया और रावन जी का उस तेम कैसा था कि रावन जी थोड़े से गुस्य वाले थे même कुरोद था बहुत फीरन तो पर को ऑँ आसपास के लोग उनसे कापी डरे और यह कजिन सिस्टर भी कापी डरे हुई रहते थी और जब से रावन जी को उस गर्ब का सेंस आया तब रावन जी बार बार जो थे वो अपने बहन के पास आते थे और उसे कहते थे मुझे लगता है कि कोई फीमेल मतलब स्त्री जो है वो जनम लेगी यानि कह सकते भांजी जी से कहते हैं भांजी जनम लेने वाली offend एसा कहा करते थे और जो सिस्टर थी उनकी सिस्टर का क्या हुआ था Allоны कं सौभाव के करेंट और रावन को ऐसा मेस्स हुआ था अब आप सोचेंगे कि बच्चे तो जनम लेते हैं परन्तु रावन को एक लड़की से डरने की क्या बात है ऐसा हुआ था कि पहले महिने में ही जब गर्भ उसके बेहन के गर्भ में वो माता सिता का गर्भ ठेरा तब जो एनर्जी का जो सेंस आता है ना वो ऐसा त्यूर था कि रावन को ऐसा लगता था कि यहां कोई स्पेशल आत्मा जनम लेने वाली है परन्तु वो स्पेशल आत्मा क्या है कोन है वो उसको थोड़ा सा साइकोलोजिकली समझ में नहीं आता था तो इसके कारण रावन जो था वो हमेशा उसके पीछे रहता था अपने सिस्टर के पीछे और वो डरी डरी भी रहती थी अब के जनम के बाद इन्होंने क्या किया कि रावन को जब यानि एक्चली जब गर्भ यानि कोई बच्चा जनम लेता है तब उसके अयनरजी और ऑरा की level बहुत होती है और वो और अरा gegen लेबल सूंग कर रावन जो था वो सिस्टर के पास चलाया जब सिस्टर के पास चलाया पूछने लगा कि क्या हुआ है बतिजा हुआ है या भतिजी भांजी हुई है क्या भांजा हुआ है तब सिस्टर ने कहा कि हमें भांजा हुआ है भांजी नहीं हुई है क्योंकि रावन को पहले से ही सेंस आता था कि भांजी होने वाली है और उसको तभी भी पता चलाता कि भ पिता जी नानाजी हम क्या सकते उनके जमाने के पंडित थे जो रावन के राजमेहल में जो सलुओं देना कुछ छुठ का सल रोते हैं पंडित वसक्ता धर जो तम आण में चीज़ों में सलुओं यूंध्य और उनको सब कुछ कहा क्या तब उन रोशी ने उनको सला दी कि एक पिटारा बनवाओ तो पिटारा उन्हों नहीं बनवाया उस पिटारे में माता सिता को रखा गया और वो जो रुशी थे उन्हों ने अपने मंत्रे शास्तर के द्वारा ये पिटारा जमिन के अंदर गाड कर एक जमिन से किसी दूसरे जमिन की और निक वो किसी अच्छे वेक्ति को मिल जाए और तब तक उस पिटारे में आक्सिजन प्राणवायू अच्छी तरीके से रहे उस बच्चे को जिन्दा रहने के लिए उस प्रकार से मंत्र के द्वारा क्रिया करके रखती थी तो उस नियोजन के अनुसार वो बच्चा पिटारे में रखा जाता है पिटारा लंका के ही जमिन में दफन करके उसको दुसरी और लेकर जाता है तब अब रावन को क्या है कि रावन को श्रक होता है अब उसको देखना होता है कि उसको भतिजा हुआ है कि भतिजी हुई है त को लाती है, एक adaptation के अकसके सकते हैं या कुस समय के लिए तो लाती है और रावन को दिखाती है, कि तुम्हें भतीजाई हुआ है, भतीज नहीं हुई है और हमने भगवान से मननत ही ऐसी मांगी थी कि हमें पूरुश ही चाहिए यानि बच्चा ही चाहिए बच्ची नहीं चाहिए और अगर हमें बच्चा हुआ तो हम वनवास में रहेंगे वन में रहेंगे ऐसे हमने मननत ही मांगे और उसी प्रकार से हम वन में जा रहे हैं परन्तु रावन ने उनसे कहा कि तुम वन में क्यों जा रही हो तुम् मैं उस बच्चे को अपने भांजे को अच्छे शिक्षा बगर जेता हूँ बढ़ा करता हूँ तुम चाहे तो अपनी मननत पूरी करने के लिए वन जाओ परन्तु उन्होंने कहा नहीं हमने मननत ही ऐसी बोली थी कि हम बच्चे को लेकर ही जायेंगे तो रावन भी कुछ कर किया था उस बच्चे को ओरिजनल उसके माता-पिता को दे दिये और वो वनवास के लिए निकल गए और उन्होंने लंका बाद में चोड़ दिये क्योंकि रावन को थोड़ा भी शक होता तो रावन उस टैम बहुत गुस्से वाले थे और रावन जी के इस गुस्से को और क्रोध को बहुत डरते थे ये सारे लोग इसलिए उन्होंने बाद में लंका छोड़ दी अब उसके बाद क्या हुआ कि जमिन के अंदर जो पिटारा गड़ा हुआ था वो सीधा पहुच गया जनकपुरी में उस टाइम जनकपुरी में जो राजा जनक थे वो राजा जनक हल बहुत रहे थे खेती में तब हल को एक पिटारा लग गया और भूमी से वो पिटारा उपर आ गया अब यहां कहते ही कि वो भूमी पुत्री थी भूमी से निर्मान हुए ऐसा नहीं है मित्रो यह स्टोरी इस प्रकार से बनती है अब आपको समझ में आ गया ऐसे भूमी आचानक से बच्चा पैदा करके किसी हाथ में नहीं रख सकती तो वो जब पिटारा उपर आया उस पिटारे को देखा तब उसमें बच्ची थी वही माता सिता थी और राजा जनक जो थे उनकी पहली पुत्री के रूप में प्रथम पुत्री माता सिता बनी और माता सिता के बाद और माता सिता को तीन बहने थी उसके पर जो हल है वो लक्षुमन जी का प्रतिक है लक्षुमन जी के हातों में जो लक्षुमन जी महाभारत द्वापर के यूग में बलराम जी मने वही लक्षुमन जी वही बलराम जी उन्हें शेशनाग कहा जाता है उनका मुख्य अस्त्र है हल और हल के द्वारा ही ये पिटारा उपर आ गया और माता सिता का एक प्रकार से प्राकट्य जो जनकपुरी में हो गया आप सोचेंगे कभी आपने सोचा है क्या कि ये टीवी में भी जब रामायन दिखाते ना कि पिटारा उपर आया जनक जो थे वो हल जोत रहे थे एक राजा हल क्यों जोतेगा उस टाइम क्या था मित्रो जनकपुर जो था ना उस टाइम जनकपुर में यानि जनकपुर ये कोई ऐसा छोटा सा हिस्सा नहीं था एक बहुत बड़ा राज्यता, बहुत बड़ा सामराज्यता, उस टाइम जनकपुर में बारिश नहीं होती थी, जैसे जिसे हम दुशकाल कहते हैं, अवर्शन कहते हैं, जैसे बारिश ना होने के कारव, उस टाइम लोग जनकपुर में, जनक के अंडर जो काम करने वाले, यह और जो राज्यतता जनक का प्रा ती एक टाइम का खाना ही खाती थी उनके पास दुस्रे साऩने के लिए उत्ना अन्य धान्यक का ये था उत्ना प्रोवाइडिंग नहीं था तो इसके कारण, भी जादा तर खेती में इस ताइम रहा करते थे और खेती में अपना ध्यान दिया करते थे और तभी ये पिटारा उपर रहा था और जब माता सिता जनकपुर में इस तरह से माता सिता ने प्रवेश किया उसके बाद राजा जनक का जो जनकपुर था जिसे मदुरा भी कहा जाता है क्योंकि माता सिता का दूसरा नाम मदुरा भी है और ये जनकपुर जो है उसे मदुरा भी कहा जाता है तो ये जनकपुरी जो है बाद में वहाँ बारिश होना शुरू हो गई वहाँ आना शुरू हो गया और एकदम वहाँ कोई भी किसी चीज़ की कमी नहीं रही माता सिता के वहाँ प्रागटे होने के बाद, यह माता सिता का इस प्रकार से रहस्य है, और माता सिता के माता पीता का क्या हुआ ये भी मैं आज इसमें बताताओ, क्योंकि यह यह बहुत जबरदस्ट इंफर्मेशन है, आगे का इंफर्मेशन बताने से पुर्वा, फिर से आपको एक बा कि हमारा YouTube चाइनल शेर किज़े सब्सक्राइब किज़े और हमारा यह जो चाइनल है और लोगों तक पहुचाई है और जिने हमारे यहां से प्रॉपर और ओरिजिनल साधना सिखनी है वो हमारे यहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक दिये गए है और जो मैंने को से दिखाए उनका बलाब लेग सकते हैं और मेरा मोबाइल नंबर तो स्क्रिम के उपर ही है तो आगे बढ़ते हैं इस स्टोरी का आगे के हिस्से की और बढ़ते हैं जब माता सीता का यहां प्राकटे हो गया माता सीता जब 6 साल की हुई थी तब जाके वह अपने असली मात पिता से मिली अब असली माता पिता से कहा कैसे मिली असली माता पिता याने रावन की जो कजन सिस्टर और उसके पती थे उन्होंने बाद में लंका चोड़ी और बाद में अपने पुत्री का हुआ क्या इस सोच में वो थे कि अपनी पुत्री गरीब घर में तो नहीं गई अच्छे घर में गई ना वहाँ उसकी परवरिष अच्छी हुई है ना इस चिंता में वो रहते थे और जैसे जैसे ये उसके माता-पिता एक गाव से दूसरी गाव दूसरी गाव से तिसरी गाव ऐसे करते-करते छे साल भिख्षु की करके भिख्षा मांगते थे और अपना जीवन यापन करते थे। ऐसा पूरा इलाका घूमकर एक एक राज घूमकर जनक पुरी में आ गए। और राजा जनक के सामने जब आ गए तब राजा गर जनक के सामने आने के बाद उस समय कैसा था कि जो भिख्षुक आते थे, भिख्षुक याने जैसे ब्रामिन स्वगरा हो, या रुशिमुनी हो, ऐसे जो प्रापर कोई भिख्षुक होते तब आते थे, उनको 3-4 दिन रहने के लिए वेवस्ता की जाते थे, उनको खाने पिने के लिए कुछ वेवस्ता की जाते थे, द्वारा पहला दान दिया जाता था भिख्षुक को तो उस टाइम राजा जनक ने पहला दान जो था वो भिख्षुक को दिया था और वो भिख्षुक के माता याने वो सिस्टर रावन की कजन सिस्टर और उस सिस्टर के पती उनको माता सिता ने दिया अब उसी टाइम जो थ यह वह उन मातापिता ने अपने पूत्री को पहचान Pence to J implicate to आ応ा ज़्याने जब मातासिता को चटवा साल लगा है छटवे साल में ही उन्हों-ने उनको पहचान लिया आप सोचेंगे कि अपने पूत्री को इन दोने कैसे पहचान लिया तो चिन्न नहीं इस में से 2 चिन्न थे 2 चिन्न ऐसे थे कि माता शिता के बौडी के उपर 3 स्बर्ट थे एक प्रकार से जिनको वह कहते हैं तो एक तीन प्रकार थे तो वह चिन्न एक था वह मैं इसमें नहीं बताऊंगा क्योंकि वह सिक्रेट नॉलेज रपा दूसरा चिन्ह जो था माता सितह के पेर की उंगलियों के जो नाकुन थे तो धसों के इस नाकुन जो थे वह लाल कलर के थे उसमें से अंगुट के नाकुन जो तेना वो डार्क लाल रंग के थे अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों बाकी लोगों के नहीं होते वो प्यूर लाल रंग के थे उससे उन्होंने पेचान लिया कि ये हमारी उत्री है और ये खुश है यहाँ पर तो ये जो दस उंगलियों के दस नाकुनों के जो लाल रंग के नाकुने ये प्रतिक है कि माता सीता ने जब जनम धारण किया तो ये सारे एनर्जी को लेकर उसने जनम धारण किया था तो वो दिखाने का वो एक प्रतिक था इसमें से लक्षुमन, भरत, शत्रुग्ण, बगलामुखी, दुमावती, बगलामुखी और दुमावती का मिक रावन भी जो था वो भी उसी का ही एक प्रतिक है वो मैं कभी और इसमें बताऊंगा और चटवे साल में जब माता सीता को देखा उसके बाद कुछ समय के लिए ये जो रावन के कजिन सिस्टर और उसके पती जो थे वो जनकपुरी में कुछ सालों तक रहे उनको पात साल रहने का और पात साल संभलने का एक प्रकर से उनको ये दिया गया वहाँ पर क्या कह सकते हैं होता है ना कि कोई भिख्षुक आया है और उसको किसी गाओ में रहना है तो वहाँ के अगर खुशाल राजा हो तो उस राजा वो जो राजा होता है वो ऐसे भिख्षिकों को एक स्तान देता है और उनको खाना पीने की व्यवस्ता कर देता है तो वहाँ पर जो राजा जनक के अंडर जो राजा थे उसने उनका ऐसा पास साल के रहे विवस्ता किया था पर उन्तु बाद में एक साल के बाद ही एक साल वहार रहे और एक साल के बाद ही माता सिता के जो ओरिजनल माता पिता थे उनका बाद में देहानत हो दया क्योंकि उनकी तुरुक्ती हो गई, अपनी बच्ची जो थी वो खुश्याल है इस प्रकार से, तो आज जो सिता नोमी है, माता सिता का जनम दिन जिसे हम कहते हैं, इसका ओरिजनल इन्फर्मेशन पूरे वर्ल्ड में आज तक किसने नहीं बताया है, इतने सारे प्रवचनकार है, लाको करोड़ रुपे प्रवचन के लिए लेते हैं, परन्तु इतना गहराई तक किसी को पता नहीं है, आज हमने आपको बताया है, हमारा यूटूब चैनल शेर कीजे, सब्सक्राइब कीजे, जिनको स्री विद्य पीठम द्वारा प्रोपर और ओरिजनल साधना सिखन है, यह ओरिजनल सिद्धकुंजी का का तंत्र सिखाया है, इसका आप लाब ले सकते हैं, तथा यह जो है, यह हनुमान जी की साधना है, यह हनुमान जी का भी इसमें तंत्र प्रोपरली सिखाया है, और उसके बाद यह जो है, एक प्रकर से महामृतुंजे साधना है, इसका प्रॉपर विधान महामृतुंजे का सिखाया है कापी सारी लोग मंत्र के रट्टा मारते हैं मंत्र के रट्टा मारने को प्रॉपर साधना नहीं कहा जाता और हम जो सिखाते हैं वो ओरिजनल प्योर है ये वर्ल में कहीं सिखाया नहीं जाता तो आप जरूर प्रॉपर साधन करना सिखे जिनको ओरिजिनल नौलेज लेना हे वो हमारे क्रियायूग इसेंशल के द्वारा is स्री विद्धिया इसंचल के द्वारा हमारे knowledge-based courses को भी Chelseaelen हो सकते कभी न कभी आपको ओरिजिनल नौलेज और प्योर्सा दना बढ़ना है क्योंकि आप में से बहुत सरी लोग मंत्र के रट्टा मारते हैं और उस रट्टा मारने से कुछ नहीं होता उल्टा मंत्र का अशुद्धी का दोश लगता है तो जिनको हमारे नौलेज लेना है वो सहबागी हो सकते हैं और हमारे वाटसप ग्रूप में भी आप शामिल हो सकते हैं बहुत सरे लोग हमारे साधनाओं का लाब लेते हैं स्रीविद्य पिठम में आते हैं हमारा ब्लॉग है उस ब्लॉग को आप विजिट किजे www.srividyapitam.com और मेरा मोबाइल नंबर है बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी गई है हम प्यूर इंफॉर्मेशन देते हैं जो बाकी जगहों पर नहीं होती हमारा ये प्रॉपर चाइनल और बागी के जो हमारे लेक्चर है उनको भी आप फॉलो कीज़े और हमारे वाटसप ग्रूप में आप शामिल हो सकते नमस्ते मित्रो हमारा चैनल शेयर कीज़े और सब्स्राइब कीज़े धन्यवा झाल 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 झाल